Hello everyone, welcome to nikhaarfashionvilla. तो देखिए आज की वीडियो में मैं आपको ये प्लाजो की stitching बताने वाली हूँ। इससे पिछली वीडियो में जो है मैंने आपको इसकी cutting बताया था। और ये देखिए हम अपने प्लाजो की बॉटम में जो है बहुत ही खूबसूरत सीक्वेंस की लेस है हमारी सेम मैचिंग की। तो ये हम अपने प्लाजो की बॉटम में लगाने वाले हैं और ये हम अपनी कुर्ती में भी लगाएंगे, सेम हमारी कुर्ती भी है। तो अभी देखिए ये हमारे प्लाजो का जो मेन फैब्रिक है जॉर्जेट का, उसको हम पहले इस अस्तर से अटैच करेंगे। तो ये मैंने क्रेप का अस्तर लिया था। तो अभी देखिए हम इस तरीके से अपने अस्तर को इस तरीके से रखेंगे और मेन फैब्रिक को भी इसके ऊपर रखते हुए पहले हम क्रोच एरिया से और ऊपर की तरफ से इसमें कच्ची सिलाई लगा लेते हैं। तो नीचे की साइड से हम इसको अलग-अलग जोड़ेंगे, तो हम इसको जो है पूरा अटैच नहीं कर रहे हैं, सिर्फ हमने जो है क्रोच एरिया और ऊपर की तरफ ही इसको अटैच करना है। तो अगर आपने इसकी cutting का वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और स्क्रीन की एंडिंग में भी दे दूंगी, तो आप ज़रूर देख लीजिएगा। मैंने बहुत ही इजी मेथड से जो है प्लाजो की cutting बताया है। तो अभी देखिए ऊपर से हमने जोड़ लिया है, अभी साइड से क्रोच एरिया को भी अस्तर के साथ में अटैच कर देंगे और बाद में जो ये एक्स्ट्रा मार्जिन निकल रहा है उसको जो है हम कट कर देंगे। तो ये बहुत ही खूबसूरत प्लाजो बन के तैयार होगा, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। तो ये जो है हम कोट सेट बनाने वाले हैं, तो सेम हमने जॉर्जेट का ऊपर मैचिंग का हमने जो है इसके ऊपर कुर्ती बनाएंगे, तो उसका वीडियो भी मैं बहुत जल्दी अपलोड करने वाली हूँ। तो आप मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि रोज़ाना मैं आपके लिए नए-नए cutting और stitching के वीडियो लेकर आऊँ तो आपको उसकी अपडेट मिलती रहे। तो अभी देखिए हम अपने क्रोच एरिया को अस्तर से अटैच कर रहे हैं मेन फैब्रिक से। तो आपने भी सेम ऐसे ही अटैच करना है। तो ज़्यादा फैब्रिक जो एक्स्ट्रा है वो हम अभी कट कर लेंगे। तो देखिए हमने इस तरीके से रख के जो एक्स्ट्रा फैब्रिक निकल रहा है क्रोच एरिया का वो हम कट कर लेंगे। तो ये फैब्रिक दोनों तरफ से एक्स्ट्रा कट करने के बाद में हम दूसरे पार्ट को भी सेम इसी तरीके से अस्तर से अटैच कर देंगे। तो ये देखिए अभी हम दूसरे पार्ट को भी सेम ऐसे ही अटैच कर देते हैं अस्तर और मेन फैब्रिक को। तो ये हमने दोनों पार्ट को देखिए अटैच करके एक्स्ट्रा मार्जिन कट कर दिया है। अभी देखिए हम अपने क्रोच एरिया को अटैच करेंगे दोनों साइड के। तो हम देखिए राइट साइड हमारी अंदर की तरफ है और रॉन्ग साइड हमारी दोनों की बाहर की तरफ है। और अभी हम दोनों साइड से जो है क्रोच एरिया पर सिलाई लगा देंगे हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए। तो हमने इसमें हाफ हाफ इंच का मार्जिन लिया था क्रोच एरिया में, तो उतना ही हमने जो है अपने मार्जिन में दबाते हुए सिलाई लगाना है।
तो हम इसमें डबल सिलाई लगा देंगे, बाद में जो है हम इसमें इंटरलॉक कर देंगे। तो अभी देखिए दूसरी साइड का भी क्रोच एरिया मैं अटैच कर देती हूँ। तो बहुत ही इजी तरीके से बता रही हूँ मैं आपको। तो आप वीडियो को देखकर जो है आसानी से प्लाजो की stitching और cutting कर सकते हैं। तो देखिए ये हमने दोनों साइड का जो है क्रोच एरिया जोड़ लिया है और इस पर डबल सिलाई भी हमने लगा दिया है। तो अभी हम जो है इसको सीधा करेंगे। तो ये देखिए हमारे क्रोच एरिया की फिनिशिंग दोनों साइड से। तो अभी जो है हम देखिए ऊपर की तरफ जो ये हमारा है यहाँ इलास्टिक अटैच करेंगे, फुल इलास्टिक। तो अभी देखिए ये हमने एक इंच का इलास्टिक लिया है। तो मैंने आपको cutting में भी बताया था, इसका मार्जिन भी हमने एक्स्ट्रा एक इंच का लिया था। तो अभी देखिए इलास्टिक हमें हमारी कमर के हिसाब से कितना लेना है, जितनी हमारी कमर है उससे सात इंच हमें जो है इलास्टिक कम लेना है। तो मेरी कमर थर्टी फाइव है। तो देखिए ऊपर की तरफ मैं सात इंच छोड़ते हुए थर्टी फाइव, ये देखिए हमारा थर्टी फाइव इलास्टिक मैं कट करूँगी सात इंच माइनस करते हुए। तो अभी मैं यहाँ से कट कर दूँगी और अभी देखिए मैं आपको मेज़र करके दिखाती हूँ हमारा तैयार इलास्टिक कितना है। तो ये हमारा तैयार इलास्टिक जो है ट्वेंटी एट इंच है, यानी कि अट्ठाईस इंच। तो देखिए जो भी आपकी कमर हो उसमें आपने जो है सात इंच इलास्टिक कम करना है। तो मेरी कमर थर्टी फाइव थी तो मैंने सात इंच कम किया है। अगर आप लूज पहनते हो तो एक इंच उसमें जो है बढ़ा भी सकते हो, यानी कि छः इंच ही कम कर सकते हो। तो अभी देखिए हम इलास्टिक को इस तरीके से पाँच छः सिलाई लगा के जो है इन दोनों का मुंह पैक कर देंगे इस तरीके से आमने सामने करते हुए। तो ये हमने सिलाई लगाने के बाद अभी देखिए ये एक सेंटर हमारा ये आ गया है। अभी हम इस साइड में भी एक मार्किंग कर देंगे इस तरीके से। तो ये हम पेन की मदद से देखिए ताकि आपको मार्किंग अच्छे से दिखे। अभी हम इसको इस तरीके से फोल्ड करके दो मार्किंग दोनों तरफ और कर देंगे। तो यानी कि हमने सेंटर निकालते हुए चारों तरफ मार्किंग कर दिया है, ये देखिए इस तरीके से। तो अभी सेम इसी तरीके से जो है हम अपने प्लाजो के ऊपर भी मार्किंग करेंगे। तो देखिए दो तो ये हमारे आमने सामने के सेंटर आ गए हैं। अभी साइड के सेंटर में भी हम इस तरीके से मार्किंग कर देते हैं। तो ये पेन की मार्किंग नहीं दिख रही है तो मैं आपको चौक से करके दिखा देती हूँ। ये देखिए इस साइड में भी, तो इधर भी हमारी टोटल जो है चार मार्किंग हो गया है। तो ये इलास्टिक लगाने का मेथड इतना इजी है कि आप घर बैठे एकदम ही आसानी से ये इलास्टिक लगा पाओगे। तो अभी देखिए पहले हम इसको ऊपर से हाफ हाफ इंच फोल्ड कर देंगे।
तो ये इलास्टिक लगाने का तरीका मैंने एक वीडियो में बता रखा है, तो उसका लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप उसको भी ज़रूर देख लीजिएगा। बहुत ही इजी तरीके से इलास्टिक लगता है ये। आप अगर इस तरीके से लगाओगे तो आपको इलास्टिक लगाने में कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। तो अभी देखिए हम चारों जो निशान लगाए हमने, इन चारों निशानों को अपने प्लाजो के निशानों से मिलाते हुए एक एक सिलाई लगा देंगे पहले। तो ये देखिए ये जो हमने निशान लगाए हैं, तो पहले हम सेंटर का निशान लगाते हैं, वहाँ पर सिलाई एक। तो देखिए इस तरीके से हमने सेंटर में रखा अपना इलास्टिक और इस तरीके से इसके ऊपर एक इंच फोल्ड करते हुए इलास्टिक के ऊपर, और इस तरीके से पहले हम एक सिलाई लगा लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ से एक जगह से पक्का कर दिया है। अभी हम ऐसे ही दूसरे निशान को भी हमारे प्लाजो के निशान से मिलाते हुए यहाँ पर भी एक सिलाई लगा देंगे। तो ये सिलाई लगाने से क्या होगा कि हमारा जो इलास्टिक है बरोबर जितना फैब्रिक है और जितना इलास्टिक है उसमें फिक्स हो जाएगा, कहीं से भी एक्स्ट्रा सलवटें नहीं आएंगी हमारे प्लाजो में, प्रॉपर हमारा इलास्टिक चारों तरफ एक जैसा आ जाएगा। तो ये देखिए हमने चारों तरफ सिलाई लगा दिया है, ये देखिए। तो अभी हम जो है पहले इलास्टिक के सेंटर में एक सिलाई लगाएंगे पूरे में। तो हमने दोनों हाथों से देखिए एक साइड से इस तरफ से खींचना है और दूसरे हाथ से हमें पीछे की तरफ खींचते हुए इसमें सिलाई लगा लेना है। तो पहले ऐसे ही आपने सेंटर में सिलाई लगाना है, उसके बाद में हम इलास्टिक के बिल्कुल कॉर्नर पर फैब्रिक पर सिलाई लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से आप इलास्टिक लगाओगे ना तो आपको इलास्टिक लगाने में कभी भी दिक्कत नहीं आएंगी और बहुत ही इजी तरीके से लग जाएगा। तो देखिए जो ये मैं आपको टिप्स और ट्रिक बताती हूँ ना, तो ये मैं खुद इस्तेमाल करती हूँ, इसलिए मैं आपको बताती हूँ ताकि आप भी घर बैठे आसानी से इस तरीके से लगा सको। स्पेशली अगर आप beginners हो तो वो तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है ये ट्रिक। तो अभी देखिए हम इलास्टिक को पैक करने के लिए बिल्कुल इसके कॉर्नर पर सिलाई लगाएंगे। तो ये सिलाई हम इलास्टिक के ऊपर नहीं लगा रहे हैं, बिल्कुल इलास्टिक के बाजू में सिलाई लगा रहे हैं। तो देखिए इस तरीके से हमें दोनों हाथों से आगे पीछे की फैब्रिक खींचते हुए हमें पूरे में कंटिन्यू सिलाई लगा लेना है। तो ये देखिए हमारे सिलाई बिल्कुल कॉर्नर पर लग रही है, इलास्टिक के ऊपर हमारी सिलाई चल ही नहीं रही है। इस तरीके से आप इलास्टिक के अटैच करोगे ना तो बहुत ही आसानी होगी। तो ये देखिए हमने दोनों सिलाई लगा दिया है। अभी आप चाहो तो ऐसे ही रख सकते हो और आप चाहो तो इसमें दो सिलाइयाँ और लगा सकते हो इसके सेंटर में। तो मैं आपको दो सिलाइयाँ और लगा के इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ अपने इलास्टिक लगाने का। तो देखिए ये हमारा इलास्टिक जो है कितना फिनिशिंग से लग गया है दोनों तरफ से देखिए, और कहीं पर भी एक्स्ट्रा सलवट नहीं है। तो अभी हम देखिए अपने अस्तर की जो है बॉटम को इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे जितना हमने एक्स्ट्रा नीचे का मार्जिन लिया है। आ, हम ये अलग अलग फोल्ड कर रहे हैं क्योंकि हम अभी अस्तर और मेन फैब्रिक को जो है नीचे की साइड से अलग अलग अटैच करेंगे, जिससे क्या होगा ना हमारे प्लाजो का जो लुक है वो और भी खूबसूरत आएगा। तो अगर आप भी जारजट के और पतले फैब्रिक को अस्तर के साथ बनाते हो तो आपने भी नीचे की साइड से जो है वो अलग अलग अटैच करना है। तो ये देखिए हमने दोनों की बॉटम फोल्ड कर दिया है। अभी हम अपने मेन फैब्रिक को भी सेम इसी तरीके से डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देंगे। फिर बाद में हम इसके ऊपर में जो ये सीक्वेंस की लेस अटैच करेंगे। तो अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए, ताकि मैं रोज़ाना रोज़ाना जो नए नए वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो अभी देखिए हम अपनी बॉटम के ऊपर लेस लगाएंगे। तो इस तरीके से हम लेस को रखेंगे और इसकी किनारी पर जो है सिलाई लगा देंगे। तो हम राइट साइड के ऊपर में राइट तरीके से ये लेस को रखेंगे इस तरीके से और सिलाई लगा देंगे। तो अगर आपने मेरी कुर्ती का वीडियो नहीं देखा है कटिंग stitching का तो आप वो भी ज़रूर देखिएगा। मैंने बिल्कुल Raja Rani coaching स्टाइल में कुर्ती की भी कटिंग और stitching बताई है, तो उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वो दोनों वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। तो अभी देखिए हम लेस के ऊपर की साइड में भी हम सिलाई लगा देंगे। तो ये जो है प्लाजो बनने के बाद बहुत ही खूबसूरत लगेगा। हम इसके ऊपर जो है सेम कुर्ती भी बनाने वाले हैं, तो उसका वीडियो भी मैं बहुत जल्दी अपलोड करने वाली हूँ। तो अभी देखिए ये हमने दोनों की बॉटम में लेस को अटैच कर दिया है। अभी हम साइड की फिटिंग लगा देंगे। तो पहले हमें देखिए ऊपर की तरफ से तीन तीन इंच दोनों साइड से सिलाई लगाना है, अस्तर और मेन फैब्रिक को पकड़ते हुए इस तरीके से। यहाँ पर जहाँ क्रोच एरिया है हमारा। तो अभी देखिए मैं आपको मेजर करके दिखा देती हूँ। तीन इंच इधर और तीन इंच इधर, टोटल छः इंच की हमें एक साथ से सिलाई लगा लेना है अस्तर को पकड़ते हुए। तो ये सिलाई लगाने के बाद अभी देखिए हम पहले मेन फैब्रिक को सिलाई लगाएंगे। इसको जो है हम इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे क्योंकि हम इस पर इंटरलॉक नहीं कर सकते, ये हमारा ट्रांसपेरेंट कपड़ा है तो, तो ये बहुत ही पतला है तो इसमें इंटरलॉक दिखेगा। तो हम इसको इस तरीके से डबल फोल्ड करना है, जिससे हमारे जो है फिनिशिंग भी अच्छी और धागे भी नहीं निकलेंगे। तो अभी हम यहाँ से पक्का करने के बाद धागे को कट कर लेंगे और दूसरी साइड से भी देखिए हम सेम इसी तरीके से जो है सिलाई लगा देंगे डबल फोल्ड करते हुए।
तो ये मैंने दोनों तरफ सिलाई लगा दिया है। अभी देखिए हम अपने अस्तर को भी सिलाई लगा देंगे। तो मेन कपड़े को इस तरीके से अंदर कर देंगे और उसके बाद में अस्तर के ऊपर पूरे में कंटिन्यू सिलाई लगा देंगे दोनों साइड तक। तो देखिए ये अभी अस्तर को जो है एक साथ सिलाई लगा रहे हैं हम पूरे में, और मेन फैब्रिक हमारा अंदर की तरफ है, वो हमारा अलग है, उस पर सिलाई नहीं लग रहा है। तो आपने भी जॉर्जेट का या फिर इस तरीके के पतले कपड़े के प्लाजो को ऐसे ही अलग-अलग जोड़िएगा। तो अभी देखिए मैं इसको सीधा करके आपको दिखाती हूँ फिनिशिंग देखिए इसके सेंटर की। और अभी हम जो है इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे। तो प्रेस करने के बाद मैं आपको इसको दिखाती हूँ। तो ये हमने देखिए प्रेस भी कर लिया है और ये हमारा कितना खूबसूरत प्लाजो बन के तैयार हो गया है। और ये देखिए अभी हम जो है इस प्लाजो के साथ ही अपनी कुर्ती बनाएंगे। तो ये हमारी कुर्ती का फैब्रिक है और ये लेस को हम इसके नेक और इसकी स्लीव्स में भी अटैच करेंगे। तो उसका वीडियो भी मैं बहुत जल्दी अपलोड करूँगी। तो अभी मैं आपको ये देखिए प्लाजो का फाइनल लुक दिखाती हूँ और ये कितना फिनिशिंग से और कितना खूबसूरत हमारा प्लाजो बन के तैयार हुआ है। तो अगर आपको ये मेरे प्लाजो का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और रोज़ाना सिलाई सीखने के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.